तो चलिए 11AC गुहार्टी का रिभी व आपके साथ सेर करते हैं यहाँ पर जो हुआ है जीडी जीडी में बहुत जादा लड़के यहाँ से आउट हुए है फीजिकल खुवा की तरह यहाँ पर हुआ है बहुत असान हुआ है फीजिकल फीजिकल में लड़कों को उतना दिक्कत नहीं हुआ कि जीडी में आपका दिक्कत हुआ 11AC गुहार्टी के अंदर में भुपेंदरे मिसन अगने वीर ग्रूप से कैंड़ेट बिलॉंग करते हैं अपने ग्रूप से अगर आप मिसन अगने वीर ग्रूप को ज्वाइन नहीं किये तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगा क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको किसी भी AAC का रिविव मेरे साथ सेर करना है तो आप मेरे को वर्टसप नंबर या कॉल के जरिए आप नीचे मेरा नंबर होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ले सकते हैं अगर आपको कोई डाउट है सवाल है आप पूछ भी सकते हैं ठीक है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे नंबर होगा या टेलीग्राम आईडिया अपना नीचे सब कुछ दे देंगे डिस्क्रिप्शन आप चेक कर लिजेगे एक बार जहां से आपको लगे वहां से रिवीव आप मेरे को सेयर कर सकते हैं ठीक है तो अफुपेंद्र का 11AC का जो रिवीव है हम आपको सुनाते हैं इन्होंने क्या कहा है बहुत ही बहतर रिवीव है आपका अभी तक यूटूब का सबसे विश्ट 11AC गुहार्टी का बीस के पहले बीटा का बताएं थे इसके बाद हम सिकंद्राबाद आएंगे फिर जोधपूर आएंगे ठीक है बारी बारी से उसके बाद कानपूर का रिवीव आपके साथ सेर करेंगे मतलब की टोटल ओल एसी अंबाला भी है आपका सब कुछ आज ही आपको मिल जाएगा तो सबस्क्राइब करके रखिएगा बहुत जरूरी है आप बोलो सबस्क्राइब करेंगे डाषी नाम है मेरा कुछ भीड़ाटी अब है लूक अजाएब लुक इस नाम है पेरा लूक इस राजभूद बोलते जाए तो मतलब एंटरी होई सुगज पाद से पाथ बढ़नाशने की संटिंग मतलब एंटरी स्टार्ट होगी थी एट्री स्कार्णिय के करीब एक रेक्ट गंटे बास तक आप है मतलब गेट पर ही ड़ेड़ी अब लेगवे लिए जित आप पा लेकल जब ले इस लायन में आ गया उसके बाद पसाई बास लेगए गरांड पर ग्रांड पर ग्रांड नीटा मतलब की रोड़ी स्ट्रेट हूड लास्ट मैं थोड़ा सा टंड था करीब फॉर्मिटर का बस इस जादा नहीं था ठीक है और रोड का रिनिंग कर नहीं थी रणिंग ग्वाटी का फिजिकल इतना मेरे वाले 25 को इतना मतलब आड नहीं हुआ नॉर्मल होगा श्रीवी लिकें बच्चे जो जाद असल होते वो आउट होगे अगर मैं अपनी बात करो हैं मैं बीच में रुप जाता दो बर यहीं मैं पास थेगए को कि मैं थोड़ी कंटिनिटी बना कि रखा था अगर आप कंटिनिटी बना कि रखते हो तो आप पास कर तो आप बोलता उसमें दोड़ी से बच्चे आउट होगा इंदर सारी क्रिया कंटिया उसके बाद सब को मतलब एकटना किया गए और उनको पानी बानी के लिए बेजिया पानी पी नहीं पाद रह तो बस में ले गए बस में ले आप दुबारा से सेंटर मेलाई होडी तेर बैठाया, बैठाने के बाद थोड़ा सा डूकुमेंटेशन था गवा था, एक दो फॉम से परवाई गई, उसके बाद पर S.R.T. के लिए बोला गई, हमानला भॉल में ली गई, लिए 14.xx in 2.10 निक टुक्की की बाद करें, हमारा जांने कुर में लेकिन और 20 बंद ॹंप करना एक टुक्क लो दूंच पर करें को कि की तुट्त वहिव। के वे जाएंत धूगरीं के एफ संथे वोटिंग की इसमें तरहां तरहां है अपने पहर उन्धर नहीं कर पाई अधा थे वह जिसके पार्फिकल है करीव सैंतर भट्ची कर्या पाई यू जिसमेशे रणीं कर बाक करेऊ नहीं करपाई तरहां कर वह नहांद है वह जाएंद कि वहीं में तो हिजोनों थो जाने ने अद्हें का निकाट sufra टौपती साथ फ़ुछ है कि वाय। जब आद दौढ़ा ड। मेरा तीसरा वैस्ता हो स्मृस सिलHighings ऐसे 5 उ差 5 को सब्चप्छ कारीफ कर्सि पूरा ता सॉस्थ जाधे पांख कर दो होने का सीकत पढ़ेंगी कि यह घुत पंधर नीयुक्राइब डिर से इक जैएक फेर शीर्टू ने आपको यह करना है कि जब चूर को पढ़ेगा तक दिर थीरे तरह समय हाँ जाएका ये ज़िति थीरे तन्य तिरे पढ़ेगा प्लुन एक पूंट को मतलब फी familiar spoiledmed पढ़ेगा उसके बद क्या करना आपको रफ जो दी आपको उनमें की पॉइंट्स लिखने की पुरा सेंटेंस नहीं बनाना के अगर की पॉइंट्स बनाने लगे तो आगे निकल जाएगा पढ़ने वाला इसलिए के उनको नोट कर लेंगा उसके बाद जब तुमारे हो आपने रफ शीट के ऊपर जो पॉइंट लिखे है उन पॉइंट को अच्छे से जैंटेंस की फॉप में फेर सीट पे लिखना है जो पास रहेगी आप उसमें दीट के दवरा आप उससे एल्प ले सखते हो जैसे बाद वैसे पास यह कर ना कि मतलब जयसे पहले तो पहले जिए से जीए भी मतलब देखे, रफ सीट वास देखने की जड़ोत ना पड़े, लेकिन भाही चांस अगर तो तुम देख सकते हो, देखने का मतलब यह है कि बोलते टाइम तो बिल्कुल मत देखना, आप बोलने से पहले देख सकते हो, बोलते टाइम देखोगे तो आपकी बार बार नीची जाएगे तो तोड़ा ओड़ लागेगा, इसलिए बोलते समय है, बिल्कुल भी नीचे नहीं देखना कि अपनी बाड़ी की तरफ लेक रहा है, ठीक है? और बोलते करना तोड़े से एक-दो पांट यूनिक भी बोल देना, जैसे आपका इंपरेंस डोकुमेंटेशन करने के बाद करीब बैठाया गया, बार भी गठाया गया, फिर खाना वाइना के, तो बहर में खाना नीचे घालिया था, लेकिन खाना वाइनाता थोड़ा जो निकल आपके उन्हें नसे खालिया, थिक है बट जो रिज़ल्ट दा वो भाही, बहुत देन तो जीडी जादा हाड था जीडी जादा हाड इसलिए था क्योंकि जो बच्चे थे वो फिस्ट मार्ट कीरियेट कर रहे थे जो सिरी चीज वो किसी को बोलने का मौका नहीं दे रहे और जादा अटक रहे थे वही बच्चे आउट हुए और जो बिल्कुल भी बोल नहीं एक बोलना स्ट मत करो जब बोलना स्ट करो तो करीब 10 सेकंड तक वेट करो जब सारे 10 सेकंड रोज़ा है तुमारे तो बल्ली बंदे बोल रहे हैं, लेकिन 10 सेकंड के बाद आप भी बोलना स्टार्ट कर दो, क्योंकि जैसे रिकने टंप्रीट होगा वो आपको मोका नहीं देगा पर मेरा मतलब मानना यह है कि स्टार्टि में मतबूल हो जाना कि चाहदा पिस मार्केट क्रियेट हो जाती है, तो थोड़ा 10 सेकंड पर पेसंस रखना करीप 50 सेकंड मिलेंगे, 50 सेकंड में आप उना पॉंट रख सकते हो, that's all, भाई यही था अच्छा ओरहल जीडी, ठीक है? इत, सही है भाई, बढ़िया गया गया गुवार्टी तो, भाई गुवार्टी में अच्छा था, TFC मतलब और मल था, अच्छा, जीडी कितने बारी में सीट किये तुम, टोटल? भाई, सबसे जादा रेजक्शन गया था, वो हुआ था जीडी से, और जीडी का रेजक्शन मतलब बहुँ जादा बार करती है, मतलब बहुँ जादा बार करती है, इतना बार मतलब तुम ने कितना बार बोला था? पाउस पंदर बनने के लिए और जीडी करते हैं, तो तुम पाउस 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 देरे भाले ले अगर किस तरी है टो गुभी तो पूरा डेमो देरहा अच्छे सभेवा रहे हैं आख्या, यही तो जुड़ा है और रंध्रेक सा रख्क पड़ेगा मुझे रंध्रेक सथारे क्या साहरा है 1400 लग रहा हुगा, 1400 साइट मुज लगा रही है, को फोटीन अंडरे बूल लग रहा है 1400 मिटर तशॉरस नहीं होगा तुमारा कि मैं खर पर जब प्राइनिंग लगाता था तो मेरे साथ सावाब साथ मिन्ट अवीटी है कि इना रूगे होगी इगर रोड़ पर यहां पर री इस वरॉड पर रूई तो रूड़ पर रूऑच बाँ इसमें इस से के रुड़ पर रूगी देहिची जिन चरण और है कर दो giंद दो फंसे कर दो फ्लिद। मैं अपक भी बता रहा हूं, मान ले अगर मेरे सके दॉर्टम यह झॉढ़ मेरे से सो मुचा मेरे सथे ज़ाने राग से भड़ी, यह यह जा कर झा करें मेरे से तबार मंदैं इस यॉचे कर आँ में घटींट में था दो जो अग गई थी भूसारी तरहमें आते हैं तो लाज ते 400m पिल यूर इस टाइटर निसे मेंटेन है अपने 1200m नतलब की मेंटेन करना एपना याँ 1200m से स्पीड़ाख करने ना आपको तो उसके बढ़ाद बढ़ादेना तो यह था आपका 11 A.S.E. Guharati का review था और यह जो लड़के आप देख रहे हैं यह सारे लड़के अपने group के हैं मीसन अगनी विर ग्रूप का और यह कोई जीडी का extra classes जाकर offline 5000-10000 का कोई भी नहीं किया था ठीक है नॉर्मल साइन लोगों ने ग्रूप बनाया मीसन अगनी विर में से लड़के उठाएं और जो ग्रूप था टेली ग्राम का और अपना एक के कुछ दिन चार-पास दिन छे दिन पहले ही लोग साहथ डिसकसन स्टार्ट किये थे अपना वो वीडियो कॉल के जरीए गूगल मीट पर ठीक है तो या जूम या गूगल मेट जो भी वहां पर यह लोगो ने स्टार्ट किया था और आपका नतीजह आपके सामने देखी रहे हैं आप सेलेक्शन हो गया लड़कों का बहुत सेलेक् बहुत जादा हो जाता है इसलिए आपको बता रहे हैं कि हमसे जूड़ जाए आप लोग और अराम से आप अपना फेजटू का जो तयारी है बेतर लेवल से कर सकते हैं डिसक्रिप्शन बॉक्स में नीचे लिंक होगा टेलिग्राम का आने वाला फेजटू के अंदर में का कुछ ही एक कॉमेंट्स करिए नीचे कॉमेंट्स बॉक्स भी खुला रहता है ये गुहाटी का रिभीव था मतलब की साफ बात यहां पर यह है कि फीजिकल में लड़के वही आप बाहर हुए हैं जो बेकार दोड़े हैं स्टैटीजी के साथ अगर आपको दोड़ना मतलब की स्टैटीजी के साथ अगर आप दोड़ते हैं यहां पर तो आराम से सलेक्शन हो जाएगा जिसे पुपेंदर ने बताया कि वह पचासी लड़कों के पीछे था फिर भी वो लाश्ट में बोला कि 1200 मीटर हम आराम से दो होता है चली मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जैहिंद और अगला जो वीडियो होगा जोदपूर या सिकंद्राबाद या तो कानपूर होगा उसके बाद अमबाला हम ओल एसी को किलियर करते जा रहे और आपका जो भी डाउट होगा वो भी किलियर होता जा तो सब्सक्राइब करना बहुत ज्यादा जुरूरी चैनल को